नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड ujjwal बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Guide4Tech ujjwal में। दोस्तों जियो ने कुछ नए 5G plans को लॉन्च कर दिया है। जी हाँ, नए 5G plans आ गए हैं और 51 रुपीज़ में अब आपको Unlimited 5G data मिल रहा है। तो पूरा अपडेट क्या है, रियलिटी बताऊंगा, सच्चाई बताऊंगा, तो इस वीडियो में बने रहेगा कैसे आप कम दाम वाले प्लान के अंदर Unlimited 5G recharge करके मज़ा ले सकते हो। तो वीडियो में बने रहेगा, वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों आपको बताया कि सभी मतलब ऑपरेटर्स ने अपने प्लान के प्राइसेस बढ़ा दिए और लोग बहुत गुस्सा हैं। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर प्लान के जब प्राइसेस बढ़ाए गए तो एक प्लान अवेलेबल था जो कि था 5G upgrade plan, जो कि 61 रुपीज़ का आता था, जिसमें कि अगर यूज़र ने 239 रुपीज़ के नीचे वाला कोई प्लान रिचार्ज कर लिया है, लाइक 149 का, 179 का, 199 का या 209 रुपीज़ का, तो उसके पास एक ऑप्शन रहता था कि वो 5G upgrade 61 रुपये वाला जो है वो रिचार्ज कर लेता था। ऐसे क्या है कि अगर 149 वाला भी अगर किसी व्यक्ति ने रिचार्ज कर लिया है तो अगर उसे Unlimited 5G data use करना है तो वो 61 का एक 5G upgrade plan recharge करके आराम से Unlimited 5G use कर पाता था। और 61 रुपीज़ का ये जो प्लान होता था ये सभी प्लान्स के ऊपर काम कर जाता था। मतलब अगर आपने कोई 149 का किया है या फिर 179 का कर लिया है या फिर 209 का कर लिया है, चाहे वो एक जी बी आपको पर डे मिलता हो या 1.5 जी मिलता होगा या 2 जी मिलता हो, मतलब data doesn't matter, 61 rupees में आप आराम से जो है अपग्रेड कर सकते थे कोई भी प्लान, ठीक है, कितने भी दिन की वैलिडिटी वाला हो, कोई यहाँ पर एक भी तरीके की टर्म एंड कंडीशन नहीं थी। गलती से अगर आपने 239 के नीचे रिचार्ज कर लिया है तो आप जा सकते हो 61 रुपीज़ के 5G upgrade plan के साथ में। बट जब टैरिफ हाइक हुए, 3 जुलाई को नए प्लान आए, तो भैया ये 61 रुपीज़ वाला आप कह सकते हो जो प्लान था उसे हटा दिया गया, उसे रिमूव कर दिया गया। अब सबसे बड़ा मतलब जो प्रॉब्लम आई लोगों में वो यही आई कि 61 रुपीज़ वाला प्लान जो है वो हटा दिया गया, रिमूव कर दिया गया। अब यहाँ पर दोस्तों इसको लेकर बहुत लोग भैया नाराज़ हुए और जियो लोगों की नाराज़गी देख रहा था, लेकिन अब क्या करें, जियो ने तो प्लान लॉन्च कर दिए, तो जियो ने भैया फिर से वही 5G upgrade वाले प्लान जो है वो अवेलेबल करा दिए। बट प्राइसेस अब की बार और टर्म एंड कंडीशन जो है वो ऑलमोस्ट पूरी तरीके से सब चेंज कर दिया। अगर आप जियो की वेबसाइट ओपन करते हो, यहाँ पर 3 बार पे क्लिक करके मैं मोबाइल वाले ऑप्शन पे जाता हूँ, प्रीपेड को सिलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पर अगर आप नीचे की तरफ आओगे तो एक आपको अलग अलग प्लान्स देखने को मिलेंगे, like popular plans, cricket plans, data booster plan, annual plan. तो उसके नीचे आपको एक प्लान देखने को मिलेगा टू Unlimited Upgrade. तो इस पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर 3 नए प्लान मिलेंगे, एक 151 का, एक 101 रुपीज़ का एंड 51 रुपीज़ का, ठीक है। यहाँ पर ये अलग अलग प्लान्स अवेलेबल हैं। पहले आपको पता होगा कि 61 रुपीज़ में हमें छः जी बी डाटा मिलता था एंड हम 5G upgrade कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर अलग अलग 3 प्लान अब अवेलेबल कराए गए हैं। जिन लोगों ने, अ, 349 मिनिमम जो 5G recharge अब रखा गया है वो रखा गया है 349 रुपीज़ का। मतलब अगर आप जियो में Unlimited 5G use करना चाहते हैं तो two, two G B per day वाला प्लान एटलीस्ट होना चाहिए कम से कम, और टू जी बी के अगर ऊपर है, टू पॉइंट फाइव जी बी या थ्री जी बी है तो आपको आराम से जो है Unlimited 5G मिलेगा।
टू जी बी पर डे भी है तब भी Unlimited 5G मिलेगा। लेकिन अगर किसी व्यक्ति ने टू जी बी के नीचे वाला प्लान रिचार्ज कर लिया, फॉर एग्जांपल वन जी बी या वन पॉइंट फाइव जी बी, तो उनके लिए ये true unlimited 5G upgrade plan जो है वो लॉन्च किया गया है। जैसे कि वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ वाला प्लान, इसमें आपको बेनिफिट बेनिफिट क्या मिलेगा, नौ G B at four G high speed, मतलब नौ जी बी डाटा उनको मिलेगा जो कि एक फोर जी यूजर्स हैं। अगर फोर जी यूज़र, अगर आपको आपके पास फाइव जी फोन नहीं है, फोर जी यूज़र हो, तो अगर आप वन हंड्रेड फिफ्टी वन का रिचार्ज करते हो तो आपको नौ जी डाटा मिलेगा जिसको आप फोर जी स्पीड में यूज़ कर पाओगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आप एक Unlimited 5G यूज़र बनना चाहते हो और आपके पास एक 5G फ़ोन है तो आप वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ का रिचार्ज करके Unlimited 5G का मजा ले सकते हो। ठीक है, यहाँ पर नोट में लिखा है unlimited 5G applicable when when latched on Jio true 5G network subject to device is 5G supported. ठीक है, तो एक वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ का है, एक है वन हंड्रेड वन रुपीज़ का। यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर आपको छः जी बी डाटा मिल रहा है और Unlimited 5G यहाँ पर भी मिल रहा है। एक है फिफ्टी वन रुपीज़ का, यहाँ पर आपको तीन जी डाटा फोर जी मिल रहा है और इसमें भी Unlimited 5G मिल रहा है। आपको याद होगा जब सिक्सटी वन रुपीज़ वाला फाइव जी अपग्रेड प्लान था तो उसके नीचे एक नोट लिखा रहता था, it is applicable on one hundred forty nine या वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, ऐसे करके अलग अलग यहाँ पर जो है वो प्लान शो कर दिए गए थे कि अगर आपने इन प्लान्स को रिचार्ज किया तो आप ये मतलब जो प्लान्स हैं वो रिचार्ज कर सकते हो, फाइव जी अपग्रेड वाला प्लान जो है वो रिचार्ज कर सकते हो अगर आपने ये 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 प्लान रिचार्ज किया है। मैं फोटो भी दिखा दूंगा ताकि आप थोड़ा सा समझ पाओ, है ना, मतलब खाली मुंह से बोलूँगा तो शायद आप समझ ना पाओ उतना क्लियरली, तो फोटो भी दिखा दूंगा मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। लेकिन अब दोस्तों यहाँ पर जब मैं चेक कर रहा हूँ तो फिफ्टी वन रुपीज़ वाले नोट के अंदर, प्लान के अंदर भी कोई नोट नहीं है कि आपको कौन से प्लान पे ये रिचार्ज करना है तब आपको लिमिटेड मिलेगा। ना ही वन हंड्रेड वन रुपीज़ वाले प्लान के नीचे कोई नोट है कि आपको कौन सा प्लान रिचार्ज करना है तब आपको ये जो है वो बेनिफिट मिलेगा। ना ही वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ वाले प्लान के नीचे कोई नोट है कि आपको कौन सा प्लान रिचार्ज करना है, मतलब कौन से प्लान के ऊपर ये रिचार्ज करना है तब आपको ये Unlimited 5G बेनिफिट मिलेगा। आपको बताना चाहूँगा इन तीनों ही प्लान की जो वैलिडिटी है वो एक्टिव प्लान मतलब एक्टिव बेस प्लान में जो मतलब वैलिडिटी रह, रहेगी वैलिडिटी, उसी वैलिडिटी पे यहाँ पर ये आधारित इसकी वैलिडिटी रहने वाली है। मतलब इन तीनों प्लान की जो वैलिडिटी रहने वाली वो आपके बेस प्लान पर आप कह सकते हो निर्भर करेगी। अगर आपका बेस प्लान जो है वो तीन महीने वाला है तो आपकी इसकी जो वैलिडिटी रहेगी वो तीन महीनों की रहेगी, ट्वेंटी एट डेज़ वाला है तो ट्वेंटी एट डेज़ की इन प्लानों की वैलिडिटी रहेगी। लेकिन यहाँ पर देखो जियो एक चालाकी किया और वो मैं यहाँ पर जो है वो ट्रू तरीके से बताऊंगा, कोई चीज़ छुपाऊंगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर पहले अब हम मुझे शक हो रहा था कि आखिर में फिफ्टी वन रुपीज़ में तो यार Unlimited 5G मिल रहा है, इट्स मीन दैट कि अगर हम वन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ वाला जियो का रिचार्ज कर लेते हैं जो कि चौदह दिनों की वैलिडिटी दे रहा है, एक जी बी डाटा पर डे हमें मिल रहा है, तो अब इसमें हम 51 वाला रिचार्ज कर और Unlimited 5G यूज़ कर पाएंगे। तो जियो ने ऐसा करने को यहाँ पर जो है वो मतलब हमें नहीं, मतलब आप कह सकते हो अलाउ किया है, ऐसा करने को यहाँ पर बिल्कुल अलाउ नहीं किया। जियो यहाँ पर बहुत बढ़िया खेल गया है। कैसे? यहाँ पर मैं गया दोस्तों, यहाँ पर जो आप कह सकते हो इनकी सपोर्ट जो आप कह सकते हो पेज होता है, जैसे एफ ए क्यू वाला जो पेज होता है, वहाँ पर मैं गया और मैंने टॉपिक सेट किया फाइव जी अपग्रेड प्लान वाला। तो यहाँ पर मैंने देखा how can I upgrade to Jio to five G The middle of month if I miss recharge with two G B per day और हायर प्लान। तो इसमें एक क्वेश्चन ये है कि हम कैसे ये मतलब अपग्रेड कर सकते हैं जियो ट्रू फाइव जी में अगर हम मिस कर दिए हैं टू जी बी वाले पर डे वाले प्लान को और अगर हमने इससे कोई नीचे वाला प्लान रिचार्ज कर लिया है। तो यहाँ देखो जियो ने क्या दिमाग लगाया है। जियो अगर चाहता तो वहाँ जहाँ प्लान शो हो रहा है अपग्रेड, मतलब जहाँ पर शो हो रहा है फाइव जी अपग्रेड वाला सेक्शन, वहीं पर नोट डाल के लिख सकता था कि यार ये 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 प्लान पर ही आप इन फाइव जी अपग्रेड प्लान को रिचार्ज कर सकते हो, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। लेकिन जियो ने ऐसा नहीं किया। अब यार देखो हर आदमी जो है वो एक यूट्यूबर तो है नहीं, हमारी तरह तो है नहीं कि हर एक रिचार्ज करते समय पचास बार सोचेगा। वो तो यही सोचेगा पुराना वाला खेलोगा, लाओ फिफ्टी वन वाला रिचार्ज कर लें, अनलिमिटेड फाइव जी चलने लगेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, पुराने से भी एकदम डिफर कर दिया है जियो ने टर्म एंड कंडीशंस। अब यहाँ पर क्या है, अगर आप एक जीबी पर डे वाले कस्टमर हो, मतलब आपने एक जीबी पर डे वाला रिचार्ज किया है, फॉर एग्जांपल अगर आपने वन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ वाला रिचार्ज किया है, तो यहाँ पर आप 51 वाला रिचार्ज करके अनलिमिटेड फाइव जी यूज़ नहीं कर सकते। यहाँ पर आपको रिचार्ज करना पड़ेगा वन हंड्रेड वन रुपीज़ वाला एड ऑन प्लान। यहाँ पर साफ साफ लिखा है prepaid customer having one G B data per day plan can recharge एक सौ एक to get Jio true five G plan. मतलब यहाँ पर लिखा है कि आप एक जी बी पर डे वाला प्लान है तो एक सौ एक वाला रिचार्ज करना पड़ेगा। अगर आप फिफ्टी वन जी बी मतलब अगर आप one point five G B per day वाला प्लान आपने रिचार्ज कर रखा है तब आप रिचार्ज कर सकते हो फिफ्टी वन रुपीज़ वाला, लेकिन तब कर सकते हो जब आपके प्लान की वैलिडिटी जो है वो वन मंथ की हो, मतलब वन मंथ की वैलिडिटी हो, ट्वेंटी एट डेज की वैलिडिटी हो और one point five G per day वाला प्लान हो तो आप फिफ्टी वन रुपीज़ मतलब रिचार्ज करके अनलिमिटेड फाइव जी यूज़ कर सकते हो। ठीक है। वहीं पर अगर आपने वन पॉइंट फाइव जी वाला पर डे वाला प्लान ले रखा है और अगर उस प्लान की वैलिडिटी जो है वो टू मंथ है तो आपको अनलिमिटेड फाइव जी यूज़ करने के लिए वन हंड्रेड वन रुपीज़ का एड ऑन प्लान रिचार्ज करना पड़ेगा, फाइव जी अपग्रेड प्लान। अगर आपने one point five G per day वाला प्लान ले रखा है और उसकी वैलिडिटी जो है प्लान की वो थ्री मंथ है तब आपको वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ वाला प्लान रिचार्ज करना पड़ेगा जियो के ट्रू अनलिमिटेड फाइव जी को यूज़ करने के लिए। तो इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है भैया। अब हर एक आदमी जो है वो यहाँ पर एफ ए क्यू वाले पेज के अंदर आके तो चेक करेगा नहीं कि हम कौन सा रिचार्ज करें, कहाँ पर हमें अनलिमिटेड फाइव जी मिलेगा, किस प्लान पे रिचार्ज करने पे मिलेगा। हर आदमी इतना नहीं। अब वो तो मैं चलो मैं वीडियो बनाने के लिए यहाँ पर बैठा हूँ, मैं वीडियो बना दे रहा हूँ, आप लोग देखे ले रहे हो वीडियो तो समझ जाओगे कि यार कब हमें फाइव जी अपग्रेड वाला प्लान रिचार्ज करना है कब नहीं करना है। लेकिन जो एक नॉर्मल बंदा है, जो इस वीडियो को, जिस व्यक्ति ने इस वीडियो, मेरी इस वीडियो को नहीं देखा, उसका तो पैसा डूब जाएगा ना। वो तो वन हंड्रेड फोर्टी नाइन वाला रिचार्ज करेगा, फिर सोचेगा लाओ वन हंड्रेड, फिर, फिर वो ये सोचेगा कि लाओ फिफ्टी वन रुपीज़ वाला प्लान रिचार्ज कर लें, तो वो फिफ्टी वन रुपीज़ वाला प्लान रिचार्ज कर लेगा और तब भी उसको लिमिटेड नहीं मिलेगा, तो उसको सिर्फ तीन जी बी डाटा मिलेगा। तो यार मतलब आदमी कंफ्यूज हो रहा है भाई, कंफ्यूज हो रहा है। आप ये चीज़ जो अंदर आके लिख रहे हो ना, इसको बाहर नोट करके मेंशन कर देते कि अगर आप वन जी बी पर डे वाले प्लान यूज़र हो तो आपको वन ज़ीरो वन वाला रिचार्ज करना है। अगर आप वन पॉइंट फाइव जी बी यूज़ कर रहे हो, वन मंथ की वैलिडिटी है तो फिफ्टी वन वाला कर सकते हो, टू मंथ की वैलिडिटी है तो एक सौ एक वाला कर सकते हो, थ्री मंथ की वैलिडिटी वैलिडिटी है one point five G per day वाले प्लान में तो आप जो है वन हंड्रेड फिफ्टी वन वाला प्लान रिचार्ज कर सकते हो। भैया जियो यार, आप वीडियो मेरी देख रहे हो तो प्लीज़ आपने जो प्लान लॉन्च किया है, चलो एक बात मैं उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एटलीस्ट आप क्लियरली मेंशन करिए, वेबसाइट पर क्लियरली मेंशन करिए। इतना अंदर टर्म एंड कंडीशंस के अंदर कोई पढ़ने नहीं जाएगा नॉर्मल व्यक्ति, और ना ही वो ये क्वेश्चंस वगैरह ढूंढ पाएगा कि एफ ए क्यू करके भी एक ऑप्शन होता है जियो वेबसाइट पर। वो आएगा, रिचार्ज करेगा, प्लान दिखेगा, रिचार्ज कर लेगा और उसका फिर अनलिमिटेड 5G नहीं चलेगा तो वो बहुत ज़्यादा निराश होगा। तो प्लीज़ अब थोड़ा बहुत समझ के लाया करिए प्लान्स को, और जो होता है मैं अपने व्यूअर्स को रियल इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ। हालांकि ये उनके लिए तो जियो ने बहुत अच्छा किया जो कि गलती से रिचार्ज कर ले रहे हैं 1.5 जी पर डे वाला। मान लो 1.5 जी पर डे वाला प्लान किसी व्यक्ति ने 3 महीने का रिचार्ज कर लिया है, तो वो तो यार अब उसका प्लान तो चालू हो गया, तो अनलिमिटेड 5G कैसे यूज़ कर पाएगा। तो उसके लिए तो चलो जियो ने कोई ऑप्शन दे दिया है कि वो 151 वाला प्लान रिचार्ज कर ले तो अनलिमिटेड 5G वो यूज़ कर पाएगा। तो ये एक अच्छा प्लान है, मतलब ये एक अच्छे आप कह सकते हो प्लान्स को लॉन्च किया गया जिनसे गलती से रिचार्ज हो जाए वो इन प्लान्स को रिचार्ज करके अपनी गलती को सुधार सकते हैं। बट जो थोड़ा सा ट्रिक लगाते थे कि 149 का रिचार्ज करके यहाँ पर हम एड ऑन प्लान रिचार्ज कर लेंगे 5G upgrade वाला और हमारा अनलिमिटेड 5G चलना शुरू हो जाएगा, तो भैया ये अब किस्सा आगे नहीं चल पाएगा ज़्यादा, क्योंकि जियो अब यहाँ पर बिल्कुल अनलिमिटेड 5G आपको नहीं देने वाला जब तक आपकी जेब से पैसे नहीं निकलवा लेगा। चलो, और ये भी जो आया है प्लान, ये पब्लिक की डिमांड पर ही आया है, वरना ये प्लान I think ना अपडेट करता, क्योंकि ये अपडेट तभी कर देता जब 3 जुलाई को नए प्लान आए हैं। ये प्लान अभी लॉन्च किए गए हैं, इट्स मीन दैट कि यहाँ पर ही पब्लिक की डिमांड पर आए हैं। जब जियो ने देखा, समझा कि हाँ यार मतलब लोग ऐसे प्लान चाह रहे हैं, तब ये प्लान को लॉन्च किया गया है। ठीक है, बाकी और भी नीचे क्वेश्चन थे, what are the modes of recharge, तो यहाँ पर रिचार्ज के मोड्स क्या हैं, तो अभी तो यहाँ पर लिखा है कि आप online, offline and third party से रिचार्ज करवा सकते हो। हालांकि मैंने जियो का जो वेबसाइट है वहाँ पर मैंने देखा ये प्लान अवेलेबल है, आप जियो की वेबसाइट पर रिचार्ज पे क्लिक करके डायरेक्ट अपना नंबर डाल के रिचार्ज कर सकते हो यूपीआई वगैरह से पेमेंट करके। लेकिन यहाँ पर मैं माई जियो एप्लीकेशन में चेक करने की एक बार कोशिश करता हूँ, शायद माई जियो एप्लीकेशन में लोगों को ये प्लान नहीं दिख रहा है, तो एक बार मैं देख लेता हूँ। माई जियो एप्लीकेशन में शायद लोगों को ये वाला प्लान जो है वो दिख नहीं रहा है। ठीक है, तो अगर आप भी उनमें से हो जिनको नहीं दिख रहा है तो आप इनकी वेबसाइट पर जाके जो है वो आप रिचार्ज कर सकते हो। और एक बात और, कुछ लोग दिमाग लगाते थे कि वैल्यू वाला रिचार्ज करके यहाँ पर जो है सोच रहे होंगे कि 479 वाला वैल्यू सेक्शन के अंदर जो रिचार्ज है वो वाला हम कर लें, या आप कह सकते हो 1899 वाला प्लान रिचार्ज कर लें और फिर यहाँ पर जो है वो एड ऑन प्लान रिचार्ज कर लें, तो भैया ये आपका रिचार्ज होगा ही नहीं। ठीक है, यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको जो है वार्निंग आ जाएगी और वहाँ पर बता देगा कि हाँ ये प्लान आपका इसके ऊपर रिचार्ज नहीं हो पाएगा। मतलब वैल्यू सेक्शन वाले जो लॉन्ग वैलिडिटी वाले प्लान है, अगर आप उनको रिचार्ज करके सोच रहे हो कि ये data add on five G upgrade वाला प्लान रिचार्ज कर लोगे तो अनलिमिटेड 5G चलने लगेगा, तो ऐसा नहीं हो पाएगा। तो समझ, समझ, समझ लो कि जियो ने चारों तरफ से आपको जो है वो कैद कर लिया है और पैसा निकालोगे तभी अनलिमिटेड 5G यूज़ कर पाओगे। बाकी BSNL को लेकर बहुत ज़्यादा लोग एक्साइटमेंट दिखा रहे हैं, तो अगर आप भी एक्साइटेड हो तो कमेंट में लिखना आपके जो भी BSNL के रिगार्डिंग क्वेश्चन है या इस प्लान के रिगार्डिंग क्वेश्चन है, तो वो मैं क्लियर कर दूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा, शेयर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, क्योंकि मैं रोजाना इस वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।